हेलो गाईज, वेलकम तो माई यूटूब चैनल, मैं C.A. शम्मी सलुजा, देखिया आज में स्पेसिफिकली बीकॉम ग्रेजविट स्टूडेंट या बीकॉम या MBA चिन्होंने कीवल MBA कर रखा है या M.com कर रखा है, B.B.A. कर रखा है और स्टूडेंट या C.A. इंटर स्टूडेंट जिन्होंने U.S.C.P.A. में एडमीशन तो ले लिया, लेकिन वो U.S.C.P.A. को एक साल, दो साल हो गया, पास नहीं कर पा रहे है, उसका रीजन क्या है, वो भी हम डिसकस करेंगे, और इस जो प्रॉब्लम्स है, जो इस डिफीट ह जो टेंपरेरी आप लोग अभी U.S.C.P.A. नहीं पास कर पा रहे है, इसको कैसे ओवरकम किया जाए, बहुत सारे से स्टूडेंट के मुझे मैसेज आते हैं, सर हमने एक एक डेडेड लाख रुपे का इंस्टीट में इंवेस्टमेंट कर दिया, हमने सॉफ्टर खई लिय कई जगा से मैंने बैकर खई लिया है, कई ने सर्च बेस क्वेस्टन सॉल करना है और विदिन टाइम फ्रेम अब जैसे देखिए, F.A.R. सेक्शन के बारे में बात करें या रेगुलेशन सेक्शन के बारे में बात करें, तो आपको एड अराउंड उसमें टास बेस सिमिले रहे हैं, क्योंकि देखिए, सबसे बड़ा रीजन जो है हमारा पर्सनल एटेंशन, देखिए, हम स्टूडेंट अकॉंटिंग स्ट्रेटेजी बनाते हैं, हम ऐसा नहीं है कि हर स्टूडेंट को एक ही पेरामेटर पर तोल रहे हैं, कई बर क्या होता है, स्टूडेंट का व उसके जॉब के बैगराउंड को अंडेस्टेंड करते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है, जो केवल सिंप्ली बीकॉम ग्रेजुएट है, तो बीकॉम ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, यूएस गैब और आयफर इसको स्टूडेंट में यूएस के स्टूडेंट के अकॉंडिंग बनाए गए वीडियोस को आप देखते हैं, और काफी टाइम कंजूम हो जाता है, आपका 6 महीने, 8 महीने, साल बर निकल जाता है, आपनी जॉप में भी स्टिक रहते हैं, तो कहीना कहीं से आपको बहुत इसका प्रोफेशनल बेगराउंड क्या है, क्या वो एक graduate student है, क्या वो एक CA final का student है, क्या वो एक CA enter का student है, या उसका schooling किस तरीके से हुई, उसके basic concept कितना है, तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले आपको 15 दिन के एक training दे जाएगी, उस 15 days की training की according, हमने पूर सिलेबस डिजाइन कर रखा है, जिसमें हमने US GAP, IFRS, basic fundamental accounting, financial reporting, financial statement कैसे प्रिपेर किया जाते हैं, general entries कैसे पास की जाते हैं, उसके ledger के क्या impact हो सकते हैं, से बहुत सारे financial accounting and reporting के concept को, हमने skill concept, skill building concept का एक पूरा module, एक पूरा program बनाया है, जिसको में 20 days आपको chartered accountant faculties के दवारा, जाता है, जब हम एक 5-5 student के group में आपको involve करके, आपके basic funding को upskill कर देंगे, आपका confidence बढ़ जाएगा, और फिर हम आपको Indian mentality के according, उस US CPA के syllabus को पढ़ाते हैं, क्योंकि दिखिए, जो US CPA की, जो basic minimum criteria क्या है, 120 credits, graduation, 4 year graduation के requirements है, लेकिन वो graduation है, वो guys, US के graduation की है, US के bachelor की है, Indian bachelor's नहीं है वो, तो Indian student इसी लिए struggle कर रहे हैं, अब आप marketing में देखके, कि 12 महीने में, 15 महीने में, US CPA हो जाएगा, So guys, आपको really लगता है कि 12 महीने में, 15 महीने में एक world की chartered accountancy की degree आपको मिल जाएगी, आप सोचे, Indian chartered accountancy को करने में, 5 year लग जाते हैं, CA enter करना पड़ता है, बच्चे को, CA final के 2 group निकालने पड़ते हैं, आठ इदर, 16, आप कई institute, CA के curriculum को, BCOM के curriculum से कर रहे हैं, आपको मालूम है, BCOM तो one night study करके pass हो सकते हैं, लेकिन क्या CA enter, आप एक बड़, CA enter का syllabus उठा के देखिए, 8 subject हैं उसमें, तो जो CA enter बच्चा उसको pass करता, उसको BCOM knowledge से compare नहीं किया जा सकता, गाईस, लेकिन institute वाले बोल content से graduate student को compare नहीं कर सकते, गाईस, इसी कारण BCOM student क्या है, इस US CPA को pass नहीं कर पा रहे, तो अब इसमें क्या करने सर पास नहीं कर पा रहे, तो हमारा institute, AKPA सापको किस तरीके से help करेगा, पहले मैंने आपको बताया, आपकी counselling होगी, आपको training दी जाएगी, 15-20 दिन की, आपके fundamentals mental skill को improve किया जाएगा, उसके बाद आपका mock test organize करा जाएगा, और उस mock test के through, हम ये assist करेंगे कि आप किस level पर पहुँचे हैं, और फिर आपको आपकी batch के according, उस batch में क्या किया जाता है, रखा जाता है, और आपके उपर काम किया जाता है, अब हमारी batches भी तीन प्रकार के चलत होते हैं, ऐसे student होते हैं, जो already skill हैं जिनके पास, मतलब जो कि US gap और IFR इसको काफी अच्छे से समझ चुके हैं, बस उन्हें एक technical guidance है, तो हम लोग 20 से 25 student की batch बनाते हैं, 25 student उसमें होते हैं, जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं normal batch, तो उसमें हम लोग Chartered Accountant, CA Inter, ICWA, सार professional background वाले student और SABCOM student जो की topper हैं, जिनका की mental horizon हैं, वो काफी strong हैं, जो काफी अच्छे से हैं, तो उस batch में हम आपको अलग categorize करेंगे, और अगर आप एक थोड़े से beginners level पर हैं, तो हम आपके लिए batch बनाते हैं, premium batches, उसमें हम student की strength में limited रखते हैं, उसमें आपके बर personal काम किय जाता, जिसमें आपको पूरे fundamentals clear किये जाएंगे, आपको topic wise पढ़ाये जाएगा, उसके बाद आपको mock test लिए जाएंगे, आपके सारे MCQs solve कराये जाएंगे, तो इस तरीकी की approach होती है, हमारा purpose, देखिए, course को finish करना नहीं है, मैं तो बहुत सारे institute को देख रहा हूं, वो 6 म देना, उसका reason है guys, क्योंकि अभी आप preparing नहीं, पहले आपका होगा IFRS, देखिए, start with the best, क्योंकि आपको 18 महीने के अंदर, within 18 month आपको US CPA pass करना है, जैसे ही आप पहला subject pass कर लेते हैं, तो within 18 month आपको US CPA pass करना है, तो हम लोग पहले आपका start करेंगे, आपका financial accounting and reporting, then we'll start with the auditing, जब इन दो subject में आपकी mastery हो जाए, और mastery आपकी according नहीं, हमारे according, हम क्या करेंगे, पहले आपको सारे syllabus complete कराया, उसके topic wise mock test कराया, सारे MC की उसकराया, सारे task based simulation कराया, फिर आपके topic wise mock test लिए, फिर उसके बस जैसे ही पूरा syllabus finish हुआ, आपके world के best review providers के exam oriented कराया, आपके exam organize कराय जाते हैं और उस exam में जब आप pass करते हैं, तब हम बोलते हैं कि now you are ready to become a US CPA, now give your exam, अब उससे क्या होगा, कि दिखिए एक तो आपका time भी save होगा, आपको पता चलेगा, आपको true picture कैसे पता चलेगी, जब तक आप खुद ही exam नहीं देंगे, तो original exam देने से पहले आपको एक prototype exam, एक अपकी simulation वाली exam हम internally organize कराते हैं, और जब उसमें आप 80 percentile score करते हैं, 85 to 90 percentile, तब ही मैं आपको बोलता हूँ कि आप exam दीजिए, because guys I can very understand, एक money की काफी value सोचिए, आप around जो exam में साड़े 600 dollars, दो syllabus के लिए लगते हैं, भी recently मैंने 10 बच्चों का enrollment कराया है, तो जिसे अगर दो exam आपको एक साथ book करना, तो 650 dollars, around मान के चलिए 1200-1300 dollars आपके 4 exam में लगने वाले, 1200 dollars लगने वाले, तो guys इसकी value है न money की, और money की value है, सासा time की भी value है, और एक बार आपका confidence गिर गया, तो आप दोबारा हिमत नहीं कर पाएंगे, तो मैं नहीं चाहता कि आपका confidence भी गिरे आपका confidence भरक और जिस दिन आप confidence सी exam को देंगे, आप उसको crack करेंगे, तो confidence कैसे आएगा, एक personal attention के तुरू आएगा, एक chartered accountant, faculty, experience, faculty आपके साथ में काम कर रही है, आपको एक अच्छे student, अच्छे group of students का environment मिल रहा है, क्योंकि हम आपके साथ ऐसे ही student को match up करेंगे, जो आप आपके कहले पर क्या, आप सूचो एक chartered accountant के साथ में become student को merge कर दिये, तो chartered accountant और become student का तो कोई match ही नहीं है, possible ही नहीं है, उन्होंने 5 साल study की, तो आप कही न कहीं struggle करते हैं, और live lecture भी हम आपको देते हैं, और हमारे recorded lecture भी देते हैं, कि कहीं आपने अगर live lecture कोई miss कर दिया, त आप उसको backhand पर क्या कर सकें, देख सकें, सो गईज, live classes पढ़ने का जो benefit है ना, वो recorded videos देखने का benefit नहीं है, और जो foreign review providers है, उनके videos, वो देखिए, वो simple language में बोलते हैं, हमारा Indian culture क्या है, कि आपको पूरे example, mnemonic techniques, memorize techniques, चोटे-चोटे example बनाके, आपके concept को clear करके, आपके topic wise mock test लेके, और जैसे topic complete हो, उसके बाद आपको MCQ कराये जाए, फिर आपको assist किया जाए, फिर आपके simulation कराये जाए, तो ये सारी चीज़ें थोड़ी सी सही कहूं, graduate student के लिए हमारी process थोड़ी सी long term है, लेकिन long term process है, तो success भी 100% है, शॉट term में आप जाएंगे, आप marketing में की भी च्छे महीने में पास कर लीजिए, बारा महीने में पास कर लीजिए, graduation के बाद तो च्छे महीने का है, तो देखी, it's all about myth, आपको realize हो जाएगा, आप देखी, और essay student जो already जिनको realize हो चुका, एक बर हमारे institute को join करके देखिए, हम essay institute को, essay student को, जो किसी दूसरी institute से pass नहीं कर प उनको support कर सके, moral support कर सके, financial support कर सके, guys, क्योंकि अगर आप US CPA pass हो जाएंगे, तो आपकी जिन्दगी change हो सकती, तो मैं आप से ये कहना चाहरा हूँ, आप हमारी 5 batches में बैट के दिखिए, मैं आपको एक batch की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको ये नहीं बोरा दिखी, हो सकता है, आपको videos देखके, आपने कहीं join कर लिया, किसी institute में, वहाँ 2-3 तो बहुत अच्छे वीडियो दा दिया, तो आप हमारी life batch में बैट ये, एक मत बैट हो, मैं ये नहीं किया रहा है कि आपको एक batch में बैट हो, आप 5 बर बैट हो, आप सुबह बैट हो, दो पर हमारी तो 8 चल रही है, आप देखो कितने student हमारे पास पढ़ रहे हैं, उन student को कैसे पढ़ा रहे हैं, आप 5 दिन बैट हो, हम एक दिन भी नहीं कह रहे हैं आप से, आप 5 बैट हो हमारी batch में, life batch में बैट हो गाईज, और उसके बाद आपको संतुष्टी आए, तो आप join किजी, क्योंक personal attention चाहिए, और जब आपको personal attention मिलेगा, regular topics होंगे, आपके fundamentals clear किये जाएंगे, तब आप pass होंगे, तो इसलिए मैं कहता हूँ, कि आप हमारी classes में demo book कीजिए, आप हमारी live batch में बैट ही, हमारी तीनों batch में बैट ही, एक हमारी normal batch में बैट ही, premium batch में बैट ही, और jewel batch में बैट ह कीजिए, कि हम अलग-अलग level पे, अलग-अलग student को उसकी strategy के according कैसे पढ़ाते हैं, और जब तक हम student को उसकी strategy के according नहीं पढ़ाएंगे, result नहीं आएगा, तो हमारा normal, premium और jewel batches का concept है, और इन batches को आप पढ़के देखिए, demo लेके देखिए, दो दिन, चार दिन, पाच दिन, तब ही आपको enrollment कराना है, हम भी कहीं नहीं जा रहे हैं, आप भी कहीं नहीं जा रहे हैं, so this is the concept, so guys अगर आपको video अच्छा लगा और अगर US CPA को consistently pass करना चाहते हैं, genuinely guys, तो आप हमारी institute को join कर सकते हैं, हमारा institute आपके साथ end time तक है, that's why we are giving you till you pass concept, lifetime validity, और अगर आप जब तक US CPA नहीं बनेंगे, हम आपको लिखके दे रहें, आप हमारी institute के member हैं, guys, हम आपको कोई बाहर नहीं जाने देंगे, एक बार आपने AKPIs को join कर लिया, तो अगर जब तक आप CPA नहीं बन जाते, AKPIs will stand with you, so यह मेरा promise है, आप हमारी institute को join कीजिए, demo लीजिए, आप 4-5 दिन की classes पढ़के देखिए, live interaction classes को पढ़के देखिए, आपको वीडियोज चाहिए, वीडियोज लेके देखिए, if you feel comfortable, if you feel contented with us, आपको हमारी languages समझ में आ रही है, हमारा way of study समझ में आ रहा है, then you have to join, हम आपके ओपर कोई force नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम यह बिलकुल कह देते हैं, कि USCP is not an easy job, कि केवल एक graduate student, 4 या 5 महीने में, 6 महीने में इसको निकाल ले, guys, यहाँ पे terminology difference है, यह American English है, यह आपको interpretation करना है, आप देखिए, आपको पढ़ना क्या है, मैं आपको बता रहो, consolidation, amalgamation, pension की accounting, lease finance पढ़ना, capital lease, finance lease, bond, liabilities की accounting, derivatives, hedge accounting, ratio analysis, cash flow statement, basic fundamentals, तो इतनी सारी आप IFR सब इतनी सारी चीजें, एक subject में पढ़ना, जिसमें हम देखें, FAR subject में, guys, 10 modules, 10 modules में around units देखेंगे न, 70 to 80 units है, उसके आपको regulation पढ़ना, आपको BC पढ़ना, आपको audit पढ़ना, तो क्या 6 महीने में, आप 12 महीने में, और 500 घंटे की वीडियो देखकर, आप USCP हो हैं, तो आप ऐसे institute को join कीजें, जो आपके साथ में personal काम कर रहा है, और जो आपको live batches में बठाके demo दे रहा है, ना कि केवल अपने YouTube पे वीडियो अपलोड कर दियें, और उनको देखके आप, आप देखें, YouTube पे तो बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बनाए जा सकते हैं तो केवल उसको basis पर नहीं, आप live batches को देखिए, और अगर आपको अच्छा लगे हैं, तो आप जोइन कीजें, तो guys, transparent में में की वीडियो है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है, तो please subscribe the channel, ताकि आपको time to time इस प्रकार के knowledge वाले वीडियो आपको मिलते रहें, तो बस जाते जाते इतना ही कहूंगा, खुश रहिए, खुशियां बाढ़ते रहिए, और positive रहिए, हम आपके साथ में, अगर आप struggle कर रहे हैं USCPM, और आप pass नहीं हो पार हैं, और आप वाकई pass होना चाहते हैं, तो एक बर हमारे institute को join कीजिए, और फिर देखिए कि किस level का support हम आपको provide करते हैं, किस level की आपको coaching provide करते हैं, with the minimum cost, with the maximum quality, thank you guys, thank you very much.